Hello everyone, this is Mayank Mahajan. Welcome to my channel. If you find my videos useful, so please like, subscribe and share my videos. If you want to see my previous videos, you can see it in my channel's playlist. Now forward to next exercise, exercise 3.4. उसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the common factors of, आपको बोला गया है फर्स्ट पार्ट है 20 एंड 28 के बीच में आपने कॉमन फैक्टर्स निकालने। तो कॉमन फैक्टर्स हम कैसे निकालेंगे? पहले हम 20 के फैक्टर्स फाइंड आउट करेंगे, फिर 28 के फैक्टर्स फाइंड आउट करेंगे और उनमें देखेंगे कि कॉमन फैक्टर क्या है। तो पहले हम क्या लिखेंगे, फैक्टर्स ऑफ 20। तो हम 20 के फैक्टर्स लिखेंगे। तो फैक्टर्स 20 के क्या होते हैं हमारे पास? फैक्टर का मतलब हुआ कि 20 किस किस के टेबल में आता है। तो पहले वन ट्वेंटी ज़ा ट्वेंटी होता है, वन सभी का फैक्टर होता है। उसके बाद टू टेन ज़ा ट्वेंटी होता है, तो टू के टेबल में भी ट्वेंटी आता है। फिर फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी होता है, तो फोर के टेबल में भी आता है ट्वेंटी। उसके बाद फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी होता है, तो फाइव के टेबल में भी ट्वेंटी आता है। उसके बाद हमारे पास टेन टू ज़ा ट्वेंटी होता है, तो टेन के टेबल में भी आता है, और हमारे पास ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी। तो मैंने बोला है आपको कि जो नंबर होता है वो खुद का फैक्टर भी होता है और साथ ही साथ वन सभी के फैक्टर होता है। तो ये दो हमारे पास हमेशा रहेंगे और बाद में जिन टेबल्स में जो नंबर आते हैं वो आपको लिखने हैं। नेक्स्ट हमें निकालना है फैक्टर ऑफ ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी एट हमारे पास वन के टेबल में आता है, वन ट्वेंटी एट ज़ा ट्वेंटी एट होता है। उसके बाद हमारे पास टू फोर्टीन ज़ा होता है हमारे पास ट्वेंटी एट। उसके बाद हमारे पास फोर सेवन ज़ा कितना होता है हमारे पास ट्वेंटी एट। उसके बाद सेवन फोर ज़ा भी ट्वेंटी एट होता है। उसके बाद आता है हमारे पास फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट और उसके बाद आता है ट्वेंटी एट वन ज़ा ट्वेंटी एट। तो इसके लिए आपको टेबल्स लर्न होने चाहिए। अगर आपको टेबल्स ट्वेंटी तक लर्न है तो आपको ये ईजिली हो जाएगा। तो ये इनके फैक्टर्स बन गए, इसके आगे इनके फैक्टर्स नहीं बनेंगे। तो हम क्या लिखेंगे अब कॉमन फैक्टर्स, कि इन दोनों में अब क्या कॉमन है। तो कॉमन फैक्टर का मतलब हुआ कि जो नंबर्स दोनों में आते हो। तो देखो वन यहाँ पर भी है, वन यहाँ पर भी है, तो एक वन दोनों में आ गया। टू यहाँ पर भी आ रहा है, टू यहाँ पर भी आ रहा है, तो मतलब टू भी दोनों में कॉमन है। फोर यहाँ भी आ रहा है और यहाँ भी आ रहा है, तो मतलब फोर भी इसका फैक्टर हुआ कॉमन। तो बाकी तो हमारे पास डिफरेंट फैक्टर्स हैं, तो हमारे पास कॉमन फैक्टर्स 28 28 के बीच में क्या है, वन टू एंड फोर। तो ये आपके पास ए पार्ट कंप्लीट हुआ। सेकंड पार्ट हमारे पास है 15 एंड 25। 15 एंड 25 के बीच में देखेंगे हमारे पास हम कॉमन फैक्टर्स। तो पहले 15 के फैक्टर्स बनाते हैं। तो वन सभी का फैक्टर होता है, उसके बाद हमारे पास कितने आता है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है। उसके बाद होता है फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो फाइव के टेबल में भी आता है। और उसके बाद फिफ्टीन आता है फिफ्टीन के टेबल में, फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन। तो इतने ही टेबल है जिसमें फिफ्टीन आता है। तो ये फिफ्टीन के फैक्टर हो गए। उसके बाद बनाएंगे हम ट्वेंटी फाइव के फैक्टर।
तो पहले वन सभी का फैक्टर होता है, उसके बाद ट्वेंटी फाइव किसके टेबल में आते हैं हमारे पास, फाइव के, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव होता है, और उसके बाद आता है हमारे पास ट्वेंटी फाइव की टेबल में। तो ये हमारे पास के फैक्टर बन गए। अब इनमें कॉमन फैक्टर देखेंगे तो देखो वन दोनों में आ रहा है तो वन आ गया कॉमन फैक्टर, और फाइव यहाँ भी है और फाइव यहाँ भी है, तो क्या कॉमन फैक्टर आ गया साथ में, फाइव। तो कॉमन फैक्टर्स आ गए फिफ्टीन एंड ट्वेंटी फाइव के बीच में वन एंड फाइव। तो ये हमारे पास बी पार्ट हुआ। तो नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास थर्टी फाइव एंड फिफ्टी। तो थर्टी फाइव के फैक्टर देखो, थर्टी फाइव किसके टेबल में आता है हमारे पास, वन, उसके बाद किसके टेबल में आता है, फाइव, सेवन ज़ा थर्टी फाइव होता है, देन सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और देन थर्टी फाइव वन ज़ा थर्टी फाइव। तो थर्टी फाइव के टेबल में भी हमारे पास थर्टी फाइव आता है। उसके बाद हम निकालेंगे फिफ्टी के फैक्टर। तो फिफ्टी के फैक्टर, फैक्टर देखो, फिफ्टी वन के टेबल में आता है, उसके बाद हमारे पास टू के टेबल में आता है हमारे पास टू, ट्वेंटी फाइव से फिफ्टी होता है। देन हमारे पास किसके टेबल में आता है हमारे पास फाइव के, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, उसके बाद हमारे पास आएगा टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, देन ट्वेंटी फाइव के टेबल में आता है ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी होता है, और उसके बाद फिफ्टी वन ज़ा फिफ्टी। तो ये सारे फैक्टर्स हो गए हमारे पास फिफ्टी के। अब हमें निकालना है इनका कॉमन फैक्टर्स। तो कॉमन फैक्टर्स इन दोनों के बीच में हमारे पास क्या आ जाएंगे, वन यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, फाइव यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। तो वन एंड फाइव आ गए कॉमन फैक्टर किसके, थर्टी फाइव एंड फिफ्टी के। तो ये हमारे पास सी पार्ट कंप्लीट हुआ। सो नेक्स्ट पार्ट हमारे पास है फिफ्टी सिक्स एंड वन ट्वेंटी। तो फिफ्टी सिक्स के फैक्टर देखते हैं हमारे पास। तो फिफ्टी सिक्स किस किस के टेबल में हमारे पास आता है, वन के टेबल में आता है, वन फिफ्टी सिक्स ज़ा फिफ्टी सिक्स होते हैं हमारे पास। देन टू के टेबल में आता है हमारे पास टू ट्वेंटी एट ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है। देन फोर के टेबल में आता है हमारे पास, उसके बाद सेवन के टेबल में, फिर एट के, फोर्टीन के, ट्वेंटी एट के, फिफ्टी सिक्स के। तो ये सारे टेबल्स में हमारे पास क्या आता है, फिफ्टी सिक्स आता है। देन वन ट्वेंटी के फैक्टर्स लिखने हैं, तो वन ट्वेंटी बड़ा नंबर है और ये हमारे पास काफ़ी टेबल्स में आता है। तो ये वन के टेबल में भी आता है, then two three four five six eight ten twelve fifteen twenty twenty four thirty sixty one twenty. तो ये सारे नंबर्स हैं जिनके टेबल्स में हमारे पास क्या आता है, वन ट्वेंटी आता है। तो ये वन ट्वेंटी के सारे फैक्टर्स हुए। देन हमें कॉमन फैक्टर्स निकालने हैं, तो कॉमन फैक्टर्स देखो इनमें क्या होगा, वन दोनों में आ रहा है, देन टू भी दोनों में आ रहा है, उसके बाद फोर हमारे पास दोनों में आ रहा है, एट भी हमारे पास दोनों में आ रहा है। तो हमारे पास कॉमन फैक्टर्स क्या आ गए, वन टू फोर एंड एट। तो ये इसके कॉमन फैक्टर्स हुए और हमारे पास ये फर्स्ट क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है second question, find the common factors of जो फर्स्ट क्वेश्चन था उसमें हमारे पास दो नंबर से उनके बीच में कॉमन फैक्टर्स निकालने थे और अब सेकंड क्वेश्चन हमारे पास तीन नंबर्स में कॉमन फैक्टर्स निकालने हैं। तो उसी की तरह हमारे पास होगा, पहले हम फोर के फैक्टर निकालेंगे, देन एट एंड देन ट्वेल्व के, और उसके बाद उनके कॉमन फैक्टर्स फाइंड आउट करेंगे। तो फोर किस किस के टेबल में आते हैं हमारे पास, वन के, देन टू टू ज़ा फोर, देन फोर वन ज़ा फोर। एट किस किस के टेबल में आते हैं हमारे पास, वन के, फिर टू फोर ज़ा एट होता है, फोर टू ज़ा एट होता है एंड देन एट वन ज़ा एट। ट्वेल्व की बात करते हैं, वन ट्वेल्व ज़ा ट्वेल्व होता है, देन टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व। तो ये ट्वेल्व के फैक्टर्स हो गए। अब देखना है कॉमन इनमें, तो देखो वन तीनों में कॉमन आ रहा है, तीनों में हमारे पास वन है, देन टू भी हमारे पास तीनों में आ रहा है, तो टू भी इसका फैक्टर होगा, और फोर भी सभी में आ रहा है, तो हमारे पास फोर भी इसका कॉमन फैक्टर हुआ। तो ये तीन हमारे पास के कॉमन फैक्टर हुए हमारे पास और फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हुआ। सो नेक्स्ट पार्ट हमारे पास है five comma fifteen and twenty five. तो five, fifteen and twenty five के बीच में निकालने हैं कॉमन फैक्टर्स। पहले फाइव के फैक्टर निकालते हैं, तो वन एंड फाइव, फाइव के फैक्टर्स हो जाएंगे। फिफ्टीन किस किस के टेबल में आता है हमारे पास, वन के, देन थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन। तो ये टेबल्स हो गए। ट्वेंटी फाइव आता है वन के टेबल में, उसके बाद आ गया फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव। तीनों में कॉमन देखो तो वन सभी में आ रहा है और फाइव भी हमारे पास सभी में आ रहा है, तो मतलब वन एंड फाइव हमारे पास हो गए कॉमन फैक्टर्स और ये हमारे पास सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है third question, find first three common multiples of. आपको बोला गया है कि पहले तीन कॉमन मल्टीपल्स निकालने हैं आपने सिक्स एंड एट के बीच में हमारे पास। तो पहले हमें सिक्स के मल्टीपल लिखने पड़ेंगे, देन एट के मल्टीपल, और देखना पड़ेगा कि पहले तीन कॉमन मल्टीपल कौन होंगे। ठीक है, तो उसका स्टार्ट करते हैं हमारे पास आंसर। तो पहले मैं क्या करूंगा, सिक्स के मल्टीपल लिखूंगा, देन एट के मल्टीपल। हमें कब तक मल्टीपल लिखते जाना है, जब तक हमारे पास क्या नहीं आ जाता, सेम नंबर हमारे पास तीन फर्स्ट हमारे पास कॉमन नहीं आ जाते। तो हमारे पास यहाँ पर है मल्टीपल ऑफ सिक्स एंड एट, हमें फाइंड आउट करना है। पहले सिक्स के मल्टीपल लिखते हैं हमारे पास, सिक्स वन या सिक्स। ठीक है, मल्टीपल का मतलब क्या होता है, हमें सिक्स का टेबल पढ़ना है, सिंपली वो मल्टीपल हो गया हमारे पास। तो सिक्स वन या सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी। मैंने अभी तक सिक्स का टेबल टेन तक पढ़ा और अब क्या कर लेते हैं, एट का टेबल पढ़ लेते हैं। तो एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू एंड एट टेन ज़ा एटी।
ठीक है, हमें टेबल कब तक पढ़ते जाना है, जब तक हमारे पास इन दोनों में पहले तीन कॉमन मल्टीपल हमें नहीं मिल जाए। क्या मतलब हुआ, देखो यहाँ पर पहले देखना इनमें कॉमन क्या है हमारे पास। अगर आप कॉमन देखेंगे यहाँ पर 24 है, यहाँ पर, यहाँ पर भी 24 है, तो एक कॉमन मल्टीपल मिल गया। सेकंड देखो हमारे पास कुछ मल्टीपल कॉमन दिखता है यहाँ पर, तो 48 अगर देखोगे यहाँ पर भी 48 है और यहाँ पर भी 48 है, ये सेकंड कॉमन मल्टीपल निकल गया। अब एक और मल्टीपल चाहिए और इसके बाद अगर आप देखोगे तो कॉमन मल्टीपल नहीं मिल रहा है, तो मतलब मेरे को 6 का टेबल अभी और पढ़ना पड़ेगा ताकि कॉमन मल्टीपल निकल जाए मेरे पास एक और। तो 6 का टेबल पढ़ेंगे, सिक्स इलेवन हमारे पास कितना हो जाएगा 66 एंड सिक्स ट्वेल्व हमारे पास हो जाएगा 72। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे एक और मल्टीपल मिल गया मेरे को 72, यहाँ पर भी 72 आ गया और यहाँ पर भी 72 आ गया, तो यहाँ पर हम टेबल कर देंगे स्टॉप। ठीक है, हमें तब तक टेबल पढ़ते जाना है जब तक पहले तीन कॉमन मल्टीपल हमें नहीं मिल जाते हैं। तो हम क्या लिखेंगे, तो हमारे पास कॉमन मल्टीपल्स जो हमारे पास आ गए वो क्या है हमारे पास, एक आ गया 24, देन 48 और उसके बाद आया 72। तो ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हुआ। सो सेकंड पार्ट हमारे पास है 12 एंड 18। तो 12 एंड 18 के बीच में फर्स्ट थ्री कॉमन मल्टीपल्स हमें फाइंड आउट करने हैं। तो पहले 12 का टेबल पढ़ लेंगे एंड देन 18 का टेबल पढ़ लेंगे। तो 12 वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, ट्वेल्व एट ज़ा एटी फोर, सॉरी ट्वेल्व सेवन ज़ा एटी फोर, ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स, ट्वेल्व नाइन ज़ा वन हंड्रेड एट एंड देन ट्वेल्व टेन ज़ा वन ट्वेंटी। टेन तक पढ़ लिया मैंने ट्वेल्व का टेबल। अब एटीन का टेबल कर लेते हैं हमारे पास। एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, एटीन फोर ज़ा सेवेंटी टू, एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी, एटीन सिक्स ज़ा वन हंड्रेड एट। ठीक है, मैं अभी तक नहीं पढ़ रहा हूँ इसके आगे टेबल, क्यों? अगर आप देखोगे यहीं पर ही हमारे पास तीन कॉमन मल्टीपल हमें मिल जाएंगे। देखो कैसे, 36 यहाँ पर भी है, इसमें भी 36 हमारे पास है, 108 यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी हमारे पास 108 है। देन हमारे पास 72 यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। तो तीन कॉमन मल्टीपल हमें यहीं पर मिल गए, तो हमें 18 का टेबल आगे बढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। तो मतलब हम क्या लिख लेंगे, फर्स्ट थ्री कॉमन मल्टीपल्स आर। तो फर्स्ट थ्री कॉमन मल्टीपल्स हमारे पास क्या हो जाएंगे, 36, 72 एंड 108। तो ये हमारे पास थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। सो आज के लिए इतने क्वेश्चन करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी प्रीवियस वीडियो देखनी हो तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में आप जा सकते हैं। Till then thank you.